राजिसवाज सांसद और भार्दियंदा पार्टी की राश्टी मासाचीव सरोज पांडे ने भाजपा कारयले बिलासपुर में प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि मोधी सरकार पर लगाय जा रहें सारे आरोप बेबुनियाद हैं मोधी सरकार ने सवर्णों को 10% आरक्षण देने सहीद केद्र सरकार ने सबका साथ सबका विकास के नारे को पूरा किया है उन्होंने कहा कि भार्दियंदा पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है जिसका सबके साथ चलना और विकास ही मुख्यों देशे जब उनसे प्रदेश में भास्वा की हार का कारण पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हार का सबसे बड़ा कारण कॉंग्रस का गोश्टना पत्र बना है उन्होंने इस दोरान नेता प्रतिपक्ष ध्रमलाल कोशी के कारिकरताओं को लेकर दिये बयान पर कहा कि भारतियंदा पार्टी का हार कारिकरता ही रहे जीत हार चलती रहती है इसी प्रदेश में तीन बार जो सरकार बनी है वो भी कारी करताओं के दंपर बनी है। उन्होंने कहा कि अगर अब हम हार गए तो वो कारी करता ना कारा हो गए। ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा कि तीन तलाग 10 प्रतिशत आरक्षण जैसे मेहतुपुनुद फेसले मोधी सरका लिए हैं। उन्होंने कहा कि पूर प्रदार मंत्री में वो शम्ता नहीं थी। महागर बंदन जो हो रहा है उसके कोई नुकसान नहीं होगा। वो तो भारती जनता पार्टी के जीत की उप्रद्दी बनेगी। राम मंदर के मुद्दे पर उन्होंने कहा कि जब भगवान हम चाहेंगे तबी मंदिर बनेगा। नहीं दफाएंगे जो नहीं पुझित किया। अंजित किया। जकतर आपके तीन दलब की मिषय हो। चाहेंगे आपके आपर दस बत्सें धारव शेय का मिषय हो। चाहेंगे ज़े पीचरा वर्डोस वेमानी दर्जा रेडी की पातों इतने बएदिने और आपके लोगवत शुक्ता मेज़ों भी करने कि अध्यक्ता है इच और फेल्स थे बाधान केवा थ। परेक्ष में ने गृण भी पासुरी त। for more information log on to www.glips.in